है अगे हैं आप देख रहा है गुड़ाइप लार्निंग आज मैं देखांगा टी बी का एक फॉल्ल त्रिपी आर तो आप देख सेकते हैं मेरा पास फिलिप्स कमपानी का जोद्य नची करना है हमें तो सबसे पहले मैं देखाऊंगा आपको इसका क्या फॉल्ट है तो इसके बाद इसको रिपेर करेंगा कर दो चलिए शुरू करते हैं कि सबसे पहले इस टीवी को अन करना है इसको इस लाइन इसके स्विश अन किया मैंने अभी इसके बाद टीवी रिमट से मैंने अन किया टीवी अन भी हुआ आप देख सकते हैं दो प्रेंट इसका फॉब्लम जो है इसका पॉब्लम है टीवी ओन हो रहा है लेकिन डिस्पेले में कोई लाइक नहीं shortage क्लि़का चिन में कोई फिक्टर नहीं आ रहा है तो इसका पॉब्लम ही है पॉबलम तो चलिए देख ली थे इस प्रब्लेम कहां से हो रहा है तो फ्रेंट आप देख सेकते हैं जो फिलिस कमपानी का टीवी है इसका और्जिनल सार्कित भी है यही है इसका और्जिनल सार्कित बोट तो इस टीवी में जो फॉल्ट हो रहा है यह फॉल्ट होता है हमारा जो सियार्टी बोट है आप देख सेक तो यहां पर हमें चेक करने थे एफ फॉल्ट रिपियर कर सकते हैं तो यहां पर तो फैन्स 김्छ याद रखे यो ऐसा problem क्यू होता है जब क्यों अन करने के लिए साफलाई वोल्टेज जरुरत है वो वोल्टेज हमें आते हैं य॥ 20 ते तो यही Presburg पिक्चर ट्यूब को नहीं मिले तो पिक्चर ट्यूब कैसे अन होगी और पिक्चर ट्यूब में लाइट कैसे मिल आएगी तो यहीं सब्सक्राइब वोल्ट हमें सबसे पहले देखना होगा किया इसे चेक करना किहीं कि इसका और आण से जहरें होता है यहीं दो सब्सक्राइब आने अज़रें पिक्चय को अदा science मिलएं को मिल रहा है क्या नहीं आप देख सकते हैं हमारा किता सपलाई कर आप देख सकते हैं यहां से यह हैं CRT Base Board यहाँ पर आते हैं यहाँ से हमारा पिक्चर टूप पर सप्लाई मिलता है एस प्लाई एसी 5 बोल्ट आप देख सकते हैं नहीं मिल रहा है अभी एसी 5 बोल्ट जो सप्लाई ज़रूरत है हमें करने के लिए तो फ्रेंट यहाँ पर जो सप्लाई भूलट आता है यहां से जो तीनों सप्लाई यह सप्लाई जो देख रहा है यहां के एक रेश्टर है उसके बाद हमारा CRT Base से यहाँ पर आता है और यह बेस से हमारा 복 wichtige टूब को सापलाई मिलता है तो कुछ लूब क्या करते हैं सबचे पहले प्से को सब्सक्राइब वोल्टेश करना होगा तो उसके बाद नहीं काम करेगा तो बेश चेंज कर सकते हैं कि आप देख सकते हैं यहां से एक रेश्टर है जो हमारा है लेकिन बेश तक नहीं आ रहा है आप देख सकते हैं यहां से एक रेश्टर है उसके बाद इसे इस तरब से यहां पर आता है यह बेस से यह हमारा हीटा सप्लाई तो इही वोल्टेस का पॉब्लेम देखा है आमने तो यहां पर इफाल्ट नजर आ रहा है देख सकते हैं यह बेस्टा ट्रेंग देख सकते हैं यह हमारा बेस में पॉब्लेंट का अब इस我們 with address test करके हमें यहीं मिला रेस्टेस की इदर वोल्टेस साप्लाई है और इसके बाद नहीं मिल रहा है तो रेस्टेंस फाल्टी नजर आ रहा है जो वानॉम्स का रेस्टर है कि इसकी बाजेश से हमारा पिक्चर तुक को सब्लाइब और भोल्ट यही हमें तो अब पसे पहले वोल्ट चेक आपने अभी जो यहाँ पर सपलाइब वोल्ट पर आता है जो आपक इस यो आपक देख सकते हैं यह तो नजर आ रहा है को सब्सक्राने पहले अज हो सब्सक्राइब को निकाल का टेस्ट करना होगा मिटक्र इस तो उसके बाद इसका supply voltage टेस्ट करेंगे क्या condition है तो चलिए इसे शार्किर्ट से निकाल लेती है जो रेश्टर है वान अम्स का हमारा इस पहला सब्लाई मिलती है picture tube को जिसके बज़े से इसी फॉल्टी नजर आ रहा है तो इसे एक बार निकाल का टेस्ट कर लेती है कि सबसे पहले इसे इसको निकालना होगा शोल्डर रिंग साप करना है कि अगर करें कि अगर करें कि अगर करें कि अगर करें तो तो फैन जो रेश्टर फालती नाजर आया है वो रेश्टर हम मैंने निकलनी आप सब्सक्राइब कि अप मैं ऐसे मिटर से टेस्ट करेंगे कि मिटर से टेस्ट करने ही मिस्वाक इसका इसकी बारे में स्वही इंपरोंशन मिले और हमें कि देख सकते हैं इसका कोई भेलू नहीं दिखा रहा है इसका मतलब यह खराब हो चुकी है कि इसका कोई भेलू दिखा नहीं मैंने मीटर से टाच किया आप देख सकते है कि इसका कोई भेलू नहीं दिखा रहा है जब मैं टाच करती हूं इसके तो यह तो बेलकुल खराब हो हो चुकी है आप जेक्ट छिकते हैं कि जाल कर काले हो गया तो तो यह रेश्टर बेलकुल खराब हो चुकिए तो इसे हमें चेंज करना होगा सबसे पहले और उसके बाद फिर से एक बार सब्लाइब टेस्ट करेंगे अब देख चेक्ते किस तरफ से जाल गया रेश्टर काले हो गया जाल कर तो फ्रेंट इसको चेंज करके हमें अभी नया डालना है रेश्टर तो इसका वेलू है वान नॉम्स का रेश्टर है अब हमें वान नॉम्स का रेश्टर निकलना है नया अब यह नया रेश्टर सार्कित ने डालने से पहले एक बार मिटर से टेस्ट कर लेना चाहिए है क्योंकि कभी-कभी नया रेश्टर भी खराब निकलते हैं इसलिए हमें टेस्ट करके इसे डालना होगा सार्कित में कि आप देख सकते हैं वेल्कुल ठीक है नया रेश्टर तो आप इसे लागा सकते हैं सार्कित में कि लाण देने प्दू क्यांने होगा कि लाण दॉ की लाणी खाई्टर निया हमें Sr. भ्овых रादी है आर ग्रोग्दों कि लाण कि लाण अ हां दो तो प्रेंट जो र्च्टर खराप निकला वो रिर्च्टर मैंने चेंज कर दिया आप इसे एक बार फिर से वोल्टेज चेक करना है कि अब कि अब कि अब कि अब इससे पहले टीवी का अन करना है अन किजिए कि अब हमें जो फोल्टेज चेक करना है वो एसी फोल्टेज चेक करना है एसी है एसी फाइब वोल्ट आप देख सकते आप रेस्टेंस के दो पासी फोल्टेज आ कि अब देख सकते हमारा से इस फोल्टेज के आसपास ब्ली गया अब देख सकते हैं चार और पास फोल्टेज का आसपास यहां पर है जो शिटन शाना सबम भुल्टेज आता है पहले एक ग्राउंड और हीटा सापलाई 5 वोल्ट एसी और एक 180 वोल्ट जो 108 वोल्ट एक तीन कनेक्शन है हमारा पिक्चर टूप कर अउन करने के लिए कि यह हमारा हीटा सापलाई और ठीक हो गया बेलगूल तो फ्रेंट हमें जो टेस्ट करके मिला हमारा जो हीटा सापलाई पॉब्लेम थी वो ठीक हो गया आप एक बार फेर सेट का अन करके देख लेंगा तो फ्रेंट आप देख सेकते हैं हमारा पिक्चर टूप के जो अन करने के लिए जो सापलाई बोल्टेज ज़रूर थी वो मिल गया और सब कुछ ठीक हो गया आभी तो फ्रेंट इस सब कुछ ठीक होने की बाजुत भी हमारा पिक्चर टूप में स्कीन में लाइट नहीं आए तो तो क्या करना होगा तो हमें इसके बाद जो यहाँ पर है जो बेस है उसको हमें चेंज करना है और ठीक हो जाए तो अच्छी बात है तो चलिए फिर से एक बा सब्सक्राइशन है अच्छी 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 को मैंने अन किया देख सकते बेलकुल ठीक हो गया ऐसे जो प्राप्लेम थी बहुत ठीक हो गया इसलिए तो फ्रह Canton आप ऐसे कोई भी section का फॉल्ट रिपेर करें तो इसे देखके चेक करके ठीक्ठक से चेंज करें तो फें कोई भी section का fall repent करने से पहले उस section का voltage सबसे पहले चेक करना बहुत जरूरी है क्योंकि यह पर supply voltage नहीं मिलेगा तो कैसे काम करेगा वो section तो आपको ज्यादा parts change करने का जरूरत नहीं परेगा तो आप बहुत आसानी से कर पाएंगे थैंक्यू दोस्तो मेरा वीडियो को देखने के लिए और ये वीडियो आच्छे लगतो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए कि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ तरह लाता हूँ